असलाम उलेकुम दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बाथरूम में टाइल्स के डिजाइन्स दिखाऊंगा कुछ आइडियाज आपको मिलेंगे आपको ये फैसला करने में मदद होगी कि आपको किस तरह की टाइल्स लगवानी चाहिए दूर से देखें तो ऐसे लगता है दो तरह की टाइल्स है नीचे ब्राउन लगी हुई है उपर लाइट फ्लू लेकिन अगर आप गौर करें तो ये एक सीनरी है जिसमें उपर आसमान और बादल है फिर नीचे कुछ फील्ड्स हैं और दरख लगे हुए हैं ये देखिए ये आसमान और बादल है फिर नीचे दरख्त है और आप शार बह रही है और उसके नीचे पैबल्स है और नीचे तक वह पैबल्स जा रहे हैं इसके कंट्रास्ट में मैं आपको दूसरे वाश्रूम में लेकर जाता हूं जिसमें सीनरी नहीं लगाई गई बलके रेगुलर है यह देखिए मैं आपको मास्टर बेड्रूम से इस वाश्रूम में लेकर जा रहा हूं यहां पर यह टाइल्स आपने कॉमनली देखी होंगी डिजाइन वाली टाइल्स हैं उपर लाइट कलर है और नीचे डार कलर है और सेपरेटिंग टाइल्स में फ्लावर्स बने किचन में देखें काउंटर टॉप के ऊपर कटलरी के डिजाइन वाली टाइल्स लगाई है तो वह ऐसी लुक देती है यह वीडियो भी बहुत इंपोर्टन्ट होती है क्यूंकि फिनिशिंग का आइडिया आपको होता है इनसे किस किसम की टाइल्स आपको लगानी चाहिए यहां पर देखें लाइट और डार्क ग्रे के कॉंबिनेशन के साथ टाइल्स लगाई गई है तो देख लीजिए कि आपके लिए कौन सी बेस्ट रहेंगी हमारा काम है आपको इन्फॉमेशन देना और आपको नए-ने आइडियास देना नीचे कॉमेंट करके जरा बताएं कि आपको तीनो वाश रूम्स में से सबसे जादा अच्छी कौन सी टाइल लगी सीनरी वाली या रेगुलर डिजाइन्स वाली और इसी वीडियो में आगे जाके आपको मैं दिखाऊंगा कि मौडन और क्लासी घरों में किस किसम के टाइल्स लगती है वाश रूम्स में उन लेकिन यहाँ पर बड़ा खुबसूरत ब्लाक और उसके कॉमिनेशन में ब्लाक और गोल्डन और ब्राउन और रस्टी किसम की सीडिया है तो यह मार्बल का डिजाइन भी काफेन है देखे इसकी ऐसी लूक आती है यह देखिए दोस्तो हजबेवादा जैसे मैं आपको बत लगाया जाती है और उनी का शेड वॉल के ऊपर भी लगाया जाता है आपकी मरजी या उपर तक लगाएं या मिडल तक लगाएं लेकिन बाहराल कहने का मकसद है के color scheme आप देखिए के light creamy रखा जाता है टाइल के उपर कुछ ज्यादा फूल बूटे नहीं बने होते बलके क कुछ भी नहीं बना होता, बिल्कुल प्लेन टाइल्स होती है, तो एक तो स्पेस काफी खुली-खुली नजर आती है, दूसरा देखने में बहुत डीसेंट लुक आती है, जो पाकिस्तान में आम तोर पर बात्रूम में टाइल्स लगाई जा रही है, उनसे कुछ लोगों के नजरिये के मताबिक थोड़ी चीप और गौडी लुक आती है, लेकिन बहराल अपने अपने नजरिये और शौक और चॉइस की बात है, हम किसी को चीप और गौडी नहीं कह सकते, बहुत से लोगों की पसंद होती है, लेकिन बहराल आपको दोनों तरह के बात्रूम दिखा कर लें और उसके लिए ये केमिकल काफी अच्छा है, इसकी प्राइस है 2200 रुपीज और ये आप हमसे मंगवा सकते हैं, इसके लिए डिस्क्रिप्शन में नमबर गिवन है, उमीद करता हूँ आज की शोट वीडियो से आपको काफी क्लारिटी मिली होगी कि आपको किस किस के डिजाइन लगवाने हैं अपने वाश्रूम में और अपनी सीडियो में और किचन में, ऐसे ही देखते रहिए बिलाल जफफर शो और सपोर्ट कीजिए हिना बिलाल शो को भी उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप से मिलता हूँ अगली वीडियो में तब देखने के लिए